आइए कहानी वाचन के माध्यम से बच्चों में पढ़ने के कौशल को बढ़ाएं। ऐसी कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े रहें। एक बार एक जवान लड़का था। उस लड़के को अपने Krodh Par Niyatran करने में मुसीबत होती थी। जब उसे गुस्सा आता था तो सबसे पहले जो दिमाग में आता था वही कह देता था, भले ही इसका बुरा असर लोगों पर पड़ता हो। एक दिन उसके पिता ने उसे एक हथौड़ा और कुछ लोहे की कीलें दी। फिर कहा, जब भी तुम्हें गुस्सा आए तो पिछवाड़े की बाड़ में एक कील ठोंक देना। शुरुआती दिनों में लड़के ने बहुत सारी कीलें इस्तेमाल की। उसके पिता ने उस युवा लड़के से कहा। अगले हफ्तों में उसने कम कीलों का इस्तेमाल किया। जब उसका नियंत्रण गुस्से पर आ गया, उसके पिता ने उस युवा लड़के से कहा, जिस दिन तुम अपना आपा नहीं खोते, बाड़ से एक कील निकाल लेना। जिस दिन लड़के ने आखिरी कील निकाली, उसके पिता ने उससे कहा, तुमने अच्छा नियंत्रण किया, लेकिन क्या तुम इस बाड़ में छेद देख सकते हो? बाड़ कभी भी पहले जैसी नहीं हो सकती। इसी तरह जब तुम गुस्से में बुरी बातें कहते हो तो वो बातें एक निशान छोड़ जाती हैं। सीख, क्रोध एक चाकू की तरह है, सबसे खतरनाक हथियारों में से एक। इसके इस्तेमाल से घाव तो भर जाते हैं, लेकिन निशान रह जाते हैं।